हेलो व्यूअर्स, Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही इजी, सिंपल और हेल्दी khajur ka doodh ki recipe। इस विंटर के सीज़न में आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही आसानी से झटपट कुछ ही मिनटों में बनने वाला खजूर का ये दूध सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। khajur ka doodh बनाने के लिए हमने मिक्सी जार में 15 खजूर ली है। इनके बीज हमने निकाल लिए हैं और इसे हम मिक्सी जार में ग्राइंड करेंगे, लेकिन ग्राइंड करते वक्त हम इसमें 1 कप दूध ऐड करेंगे और खजूर और दूध का एक घोल बना लेंगे। तो देखिए, हमने खजूर को पीसते वक्त इसमें दूध ऐड किया है तो इसका बढ़िया सा घोल बनकर तैयार हो गया है। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने 1 लीटर फुल फेट दूध लिया है। तो इसमें से हमने सिर्फ 1 कप दूध का इस्तेमाल खजूर को पीसने में किया है और बाकी का दूध हमने गर्म करने के लिए रख दिया है। तो इसमें हाई फ्लेम पर एक उबाल आने देंगे। तो इसमें हाई फ्लेम पर एक उबाल आ चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और हमने खजूर और दूध का जो घोल बनाकर रखा हुआ है वो इसमें ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर इसे पकाएंगे। तो देखिए, हमने इसे लो फ्लेम पर 5 मिनट के लिए पका लिया है। तो एक बार इसे चेक कर लेंगे ताकि जो दूध है वो बर्तन के तले में ना लगे। और इसमें ऐड कर देंगे 3 tbsp चीनी। देखिए, खजूर के इस दूध में चीनी बिल्कुल optional है। वैसे ही खजूर की मिठास इसको बैलेंस कर देगी, लेकिन अगर आपको थोड़ा ज़्यादा मीठा रखना है तो आप इसमें चीनी ऐड कर दें, नहीं तो स्किप कर दें। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे 2 tbsp कटी हुई बादाम और 1/4 tsp इलायची पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इन चीज़ों को ऐड करने के बाद हम इसे लो फ्लेम पर 2 से 3 मिनट के लिए और पका लेंगे। चीनी, इलायची पाउडर और बादाम ऐड करने के बाद हमने इसे लो फ्लेम पर 2 मिनट के लिए और पका लिया है। अब गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसे सर्व कर लेंगे। तो देखा आपने कैसे झटपट कम मेहनत में और बहुत ही कम Ingredients का इस्तेमाल करके कितना हेल्दी और टेस्टी khajur ka doodh बनकर तैयार हो गया। आप इस रेसिपी को अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस ज़रूर से शेयर कीजिएगा।
सर्दियों के मौसम में हम इसे गर्मा गर्म ही सर्व करेंगे, लेकिन अगर आप चाहें तो इसे फ्रीज़ में ठंडा करने के बाद भी सर्व कर सकते हैं। और सर्व करते वक्त हम इसमें गार्निशिंग के लिए थोड़े से बादाम और ऐड कर देंगे। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि आसान, यूनिक और हेल्दी रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।